Hello dear students and parents, ये वीडियो देखने से पहले ये आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए हैं, और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना भूलिएगा नहीं। अब आप अपनी वीडियो देख सकते हैं।
Hello dear students, how are you all? So today we will learn and solve Unit 3, Birthday Gift Boat. So in the title, as you can see, birthday में एक गिफ्ट बोट मिला है, लेकिन किसको मिला है, क्यों मिला है, कैसे मिला है और इस बोट के साथ क्या-क्या होता है, यही जानना है हमें स्टोरी में। सो बने रहिए लास्ट तक, इस वीडियो को बीच में छोड़िएगा नहीं। चलिए शुरू करते हैं इंटरेस्टिंग Activity 1 से। मैंने कहा इंटरेस्टिंग Activity 1, इसका कारण because यहां पर पिक्चर दिया हुआ है, पिक्चर को देखना है और हमें आंसर लिखना है। क्या है question number 1, how many trees do you find in this picture. यहां पर एक पिक्चर है, आपको कितने ट्रीज दिखते हैं इसके अंदर। चलिए सबसे पहला है ये एक, फिर ये है 2, फिर ये है 3 और ये है 4। बच्चों टोटल मुझे 4 ट्रीज मिल रहे हैं, तो आपको यहां पर लिखना है 4 ट्रीज। समझ में आ गया? चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के ऊपर। फिर से पिक्चर में देखना है और आंसर देना है। How many birds are there in this picture. इस पिक्चर में कितने बर्ड हैं? सो, पहला बर्ड ये रहा, दूसरा बर्ड ये रहा और तीसरा वाला ये रहा। और कोई है क्या? नहीं। So total there are 3 birds. Easy लग रहा है ना, मजा आ रहा है ना? चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। सो आप यहां पर देख रहे होंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर रिलेटेड टू बोट है। What is the colour of the boat? Boat का कलर कौन सा है बच्चों? ऑब्वियसली आपको देखकर समझ में आ ही रहा होगा, किसी को नाम पता होगा, किसी को नहीं भी पता होगा, बट मैं बता रहा हूं पर्पल कलर है। मजेदार है ना Activity 1। चलो तो आगे चलते हैं Activity 2 में, जहां पर आपके चैप्टर की जो रियल स्टोरी है बर्थडे गिफ्ट। सो चलिए शुरू करते हैं इस Activity 2 को। सो लेट्स रीड क्या लिखा है। Jia's father gave her a little boat as a birthday gift. कौन है यहां पर? जिया के पापा, जिन्होंने जिया को एक छोटी सी बोट ला कर दी है बर्थडे गिफ्ट में। It was a beautiful red boat. आप देख ही सकते हैं यहां पर रेड कलर की बोट है with a milk white sail. ऊपर का देखो आप, ये मिल्क व्हाइट कलर का सेल है। Jia wound it up. So wound it up का मतलब है फटाक से ले लेना और भागना उसको चलाने के लिए, क्योंकि बच्चों को खिलौना मिलता है वो लोग खेलने लगते हैं ना। तो इसी तरीके से जिया इस बोट को लेकर दौड़ चली। कहां पर? And it sail in the big bath tub filled with water. उसके घर में एक बड़ा सा ऐसा बाथ टब था, उसने देखो यहां पर देखो कैसे घुमाना शुरू कर दिया। यहां पर देखिए वो अपने घर में ही उसको चलाना शुरू कर दिया। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ के ऊपर। जिया वाज एक्साइटेड। जिया बहुत ही एक्साइटेड का मतलब है खुश थी। किससे? पापा ने ये जो बोट दिलाई थी उसके लिए। She called her friend Dhruv, वो अपने दोस्त को बुलाकर लेकर आई ध्रुव को, and showed him the boat. और उसने बोला कि ध्रुव देख, my father gave me this beautiful red boat, देखो देखो, it is a beautiful boat, but does it really sail? Dhruv ने पूछा, जिया ये बोट तो एकदम ब्यूटीफुल है, क्या पर ये सेल मतलब तैरती तो है ना? जिया बोलती है ऑफ कोर्स जरूर तैरती है, देखो मैं तुम्हें तैर के दिखाती हूँ। She slowly wound the key and put the boat in the bathtub with a whir. The boat set off. एक साउंड है, वो पता है बोट की पट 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 ऐसी आवाज आती है। बोट घूमने लगा गोल गोल गोल, round and round, round and round, creating ripples. Ripples का मतलब ये जो देखो ये ऐसे राउंड राउंड बना रही है बोट, इसे कहते हैं यहाँ पर ripples. May I sail the boat just once? Dhruv ने क्या पूछा? ध्रुव ने पूछा क्या मुझे एक बार दोगी, मैं भी चलाना चाहता हूं। उसको भी बहुत मजा आ गया। No, Jiya quickly replied. जिया ने क्या बोला, नहीं देने वाली हूं मैं, मेरी बोट क्यों दूं? You will spoil my lovely boat. क्या बोल रही है, तू मेरी लवली बोट को स्पॉइल करेगा। स्पॉइल मतलब गंदा कर देगा, खराब कर देगा, ये मेरी लवली बोट है। तो ध्रुव बेचारा हर्ट हो गया, ध्रुव वाज हर्ट, और वो अपने घर की तरफ भाग गया। He went home. उसका बुरा लगा कि मैंने तो खेलने के लिए मांगा है ना, उसने मुझे ना बोल दिया। He stopped going to Jiya's house. उसके बाद वो जिया के घर जाना ही बंद कर दिया उसने, क्योंकि उसने उसकी इंसल्ट कर दी ना। But she did not care. Jiya को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। She had her little red boat. Jiya को इसलिए फर्क नहीं पड़ा था because she had little red boat to play with. उसके पास ऑलरेडी रेड बोट आ गई थी और पूरा दिन तो वो बिजी थी उसके साथ। नया नया खिलौना जो है, अब आगे देखना है क्या होता है। She watched the boat sailing and was happy. वो हर रोज बोट को सेल करती, सेल मतलब तैरती, मतलब पानी में उसको खेलती उसके साथ, और बहुत ही हैप्पी हैप्पी रहती, खुश रहती। After few days she began to get bored. कुछ दिनों के बाद वो क्या हो गई, बोर्ड मतलब कंटाल गई। यार मैं तो बोर हो गई, सोच रही हूँ क्या करूँ एवरीडे, एक खिलौने के साथ खेल के कंटाल गई हूँ। बच्चों आप लोग भी कंटाल जाते हो ना, कमेंट में लिख के बताओ मुझे हाँ या ना। It was no fun playing with the boat all by herself. क्या बोलती है, यार मुझे तो इस बोट के साथ अब मजा ही नहीं आ रहा है। She wished Dhruv would play with her again. अब उसको इच्छा जाग गई कि शायद ध्रुव वापस आ जाए मेरे साथ खेले, अब तो ध्रुव भी नहीं आता है, मैं कितना बोर हो गई हूँ। ये जिया सोच रही है। देखा ना, सच्चे दोस्त को भगा दिया हर्ट करके, अब वो बोर हो रही है ना। आप ऐसा नहीं करिएगा। चलो स्टोरी में देखना बाकी अभी क्या हो रहा है आगे।
सो, आगे के पैराग्राफ में लिखा है, one day Jia was sitting by the window. वो विंडो में बैठी थी। Her mother had shut the window because it was it was raining. Pitter patter the rain fell on the closed window. Then Jia heard a song. Come come children with your boats and play, I will take your boats far far away. It was the wind singing to the children. बच्चों, एक दिन जिया विंडो में बैठी थी और खूब तेज बारिश हो रही थी, खूब तेज बारिश हो रही थी कि जो बारिश की आवाज है ना, pitter patter, pitter patter is the sound of rain drops, वो गिर रहे थे। जिया ने एक गाना सुना। क्या सुना जाए जिया ने गाना? जिया ने गाना सुना ये वाला। और ये गाना कौन गा रहा था? विंड, हवा जो होती है ना वो। क्या बोल रहा था वो? कम कम बच्चों बाहर आओ, अपनी बोट लेकर आ जाओ खेलने के लिए, मैं तुम्हारी बोट को धक्का दूंगा और तुम्हारी बोट चल पड़ेगी पानी के अंदर। अभी ये टब में नहीं, घर के बाहर जो पानी भर जाता है ना, वहां की बात हो रही है। आइए चलिए आगे देखते हैं। बच्चों, आप लोगों ने भी शायद इससे खेला होगा। मैं तो जब छोटा था बहुत खेलता था पानी की पेपर की बोट बना के पानी में। So in a little while the rain stopped. बारिश रुक चुकी थी। Jia looked out of the window. उसने विंडो के बाहर देखा। All the children had rushed out to put their paper boats in the stream by the road. सारे बच्चे घर के बाहर आ चुके थे अपनी बोट लेकर रोड के ऊपर जो पानी भर जाता है ना, वहां पर तैरने के लिए। There were pink boats and white boats, big boats and little boats. उसने देखा विंडो में से पिंक कलर की बोट लेकर आया है, कोई व्हाइट कलर की लेकर आया है, कोई बड़ी लेकर आया है, कोई छोटी बोट लेकर आया है, लेकिन सारे बच्चे इकट्ठा हो गए हैं और मैं अकेली घर में। They rose and fell with the tiny waves. The weak boats overturned and sank while the strong ones sailed on. उसने देखा कि कुछ बोट नीचे गिर जाती है, कुछ बोट तैरती रहती है, क्योंकि जो छोटे-छोटे पानी में वेव्स आते हैं ना, उसके कारण। फिर कुछ वीक बोट्स होती है वो उल्टी हो जाती है और डूब जाती है, और जो स्ट्रांग बोट्स होती है वो तैरती रहती है पानी के अंदर। तो अब उसको देखकर मजा आने लगा कि यार काश मैं उधर जाऊं खेलूं। देखो आगे क्या होता है, सुनो। अब ये लड़की बोलती है, क्या बोलती है? I will take my boat too. Jia thought. Jia ने सोचा क्या मैं मेरी बोट लेके जाऊं खेलने के लिए। She washed her boat. उसने अपनी बोट को धो दिया कंप्लीट तरीके से। It became bright and shiny. अब उसकी बोट एकदम ब्राइट एंड शाइनी वापस हो गई थी। She went up to the stream, she wound the key and carefully put the boat in water. अब वो कहाँ गई? वो अपनी बोट लेके पानी में गई। She wound the key, उस की पता है चाबी वाला आता है बोट, चाबी देने का, पीछे से फिर छोड़ देने का, फिर पट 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 आवाज आके बोट आगे जाती है। सो ये वाली बोट थी, उसने पानी में छोड़ दिया, पट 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 करके जा रही थी बोट, और क्विकली वो पानी में आगे जाने लगी, जाने लगी। It left all the paper boats behind. जितनी भी पेपर बोट्स थी उसको टक्कर मार के इसकी चाबी वाली जो बोट थी जिया की बोट आगे निकल गई। Look at my boat, she clapped. वो चिल्लाते हुए बोलो देखो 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 मेरी बोट की तरफ देखो कितनी फास्ट जा रही है। वो बहुत ही खुश हो रही थी। अभी उसका खुशी का टाइम है, आगे देखो क्या क्या होता है। सडनली, सडनली का मतलब है अचानक, a piece of wood banged into Jiya's boat. एक लकड़े का टुकड़ा जिया के बोट में टकरा गया, धड़ाम, और जिया की बोट क्रैक टूट गई। लो दो टुकड़े हो गए। And it broke into pieces, टुकड़े टुकड़े हो गए बोट के। She sat down and cried, पानी में बैठ गई और रोने लगी, रोने लगी, आय मेरी बोट टूट गई, क्या करूं मैं। अब पीछे से उसका फ्रेंड आया और बोला don't worry, you shall play with my boat. She looked up, उसने ऊपर देखा तो उसका फ्रेंड ध्रुव खड़ा था, जिसने पहले इंसल्ट किया था इस लड़की ने ध्रुव का। अब ध्रुव ही उसका जो रियल दोस्त है वो वापिस आके बोलता चिंता ना करिश, ये मेरी बोट ले ले और खेल, चल उठ जा। Dhruv was holding a red boat, Dhruv के पास भी एक रेड कलर की बोट थी उसके हाथ में, और वो भी बिल्कुल जिया के बोट की तरह थी। तो उसने क्या बोला, जिया रो नहीं, खड़ी हो जा, take my boat and let's go for playing. Papa bought it for me, Dhruv ने कहा ये बोट मेरे पापा मेरे लिए लेकर आए हैं। Come let us sail in the bath tub, चल बाथ टब में चलते हैं, यहाँ तो ये टूटी जाएगी ना, हमारे घर के अंदर जो बाथ टब है ना उसके अंदर इसको चलाते हैं तो टूटेगी नहीं। जिया स्माइल कर रही थी और खुश हो गई, और फिर से ध्रुव एंड जिया दोनों एकदम खास में खास, एकदम पक्के वाले फ्रेंड्स बन गए। फिर से दोनों लोग हैप्पी हैप्पीली खेलने लगे। मजा आया आपको ये बर्थडे गिफ्ट वाली स्टोरी सुन के? बच्चों आपके भी ऐसे फ्रेंड्स हो गए। मैंने तो बचपन में ये सारी चीजें करी है, ये चाबी वाली बोट भी चलाई है और पेपर वाली बोट भी, और मैंने खूब मजे लिए हैं। आप भी मजे लेना इस रेनी सीजन में। तो इसी के साथ मैं आगे बढ़ना चाहूंगा Activity 3 में। बहुत ही छोटी है एक्टिविटी मेरे लिए, पर आपके लिए थोड़ी लंबी है क्योंकि आपको ड्रॉ करना है। क्या एक बोट का पिक्चर, वो भी बाथ टब में, उसको कलर भी करना है। सो आपके लिए चलो एक मस्त काम आ गया है कलर करने का, ड्रॉ करने का। सब बच्चों का मनपसंद काम ड्राइंग करना। अब मेरे लिए तो चुटकियों का काम है बिकॉज मैं कंप्यूटर पे काम करता हूँ। सो मैंने तो ड्रॉ कर दिया है एक ही झटके में। बच्चों ये वाला मत ड्रॉ करना, आप अपने इमेजिनेशन पावर का यूज करके अपने दिमाग में सोच के बनाना। चलो मैं आगे ले चलता हूँ आपको Activity 4 में। पहले तो इसको रीड करना बनता है ना। You know that we can make a paper boat. हाँ भाई, हम लोग पेपर बोट तो बना ही सकते हैं, मुझे तो आता है। Now make a list of other things you and your friend can make out of paper. ओ हो हो बच्चों, अब आपको इस बॉक्स के अंदर लिखना है, आपको खुद को लिखना है कि आप पेपर से कौन सी कौन सी चीजें बना सकते हैं। जैसे कि मैं बना सकता हूँ प्लेन, फ्रॉग, बर्ड, फ्लावर और काफी सारी चीजें हैं, लेकिन यहाँ पर जगह नहीं है इसलिए मैंने लिखा नहीं है। फिर अपने दोस्त को बोलो चल तू अपना लिस्ट बना और मुझे बता। तो देखो मेरे दोस्त ने क्या लिखा है, तो वो एक अम्ब्रेला बना सकता है, वो पेपर की बैग बना सकता है, वो रैबिट बना सकता है और फिश भी बना सकता है। वाह यार, मेरे दोस्त ने तो बहुत, मैं मेरे दोस्त से जरूर सीखूंगा ये सारी चीज बनाना। और आप अपने क्लास में जाइए और पूछिए कि क्या क्या बनाते हैं वो लोग। जो भी अच्छा पेपर से कोई क्राफ्ट बना ले उसको अपने क्लास में डिस्प्ले कर देना बुलेटिन बोर्ड में, क्लास में, क्लास के बाहर कॉरिडोर में। चलिए इसी के साथ Activity 4 को यहाँ पर कंप्लीट करके आगे बढ़ा जाए Activity 5 की तरफ। सो Activity 5 में है हु से टू हुम, ये सेंटेंस किसने बोले हैं। सो, पहला सेंटेंस क्या है, but does it really sail. हाँ मुझे याद आया ये किसने पूछा था। Who said, किसने सेंटेंस बोला था, वो था ध्रुव। किसको बोला था ये सेंटेंस? अभी एक ही कैरेक्टर है जिया, तो ध्रुव ने जिया को बोला but does it really sail, ऐसे पूछा था। दूसरा सेंटेंस है you will spoil my lovely boat. मुझे तो पता है ये जिया ने बोला था, और वो भी ध्रुव को, कि तू मेरी बोट को गंदा कर देगा, जा यहां से। लुक एट my boat, किसने बोला था ये? जिया ने अदर चिल्ड्रन को, देखो देखो मेरी बोट की तरफ देखो, पट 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 करके आगे जा रही है। लास्ट वाली sentence, don't worry you shall play with my boat. ओ यार ये तो ध्रुव ने बोला था लास्ट लास्ट में, और वो भी जिया को कि ले मेरी बोट से खेल, तो चिंता ना कर, रो नहीं। चलो Activity 5 भी हो गया कंप्लीट बच्चों, आगे बढ़ा जाए Activity 6 के साथ। ओहो हो हो, कुछ नई चीज है बच्चों सीखने के लिए आपको। Find words which end with E D and I N G. अच्छा स्टोरी पढ़ो, स्टोरी में कुछ ऐसे वर्ड्स है जिसके पीछे ईडी और जिसके पीछे आईएनजी आता है। जैसे एग्जांपल में लिखा है सेल्ड एंड गोइंग। भाई मैंने ढूंढ के रखे हैं। सबसे पहले तो ये ईडी का मतलब समझा दूं, ईडी है क्या। कोई भी वर्ब के पीछे जब ईडी लगता है तो वो बन जाता है past form of the verb. जैसे सेल का बन चुका है सेल्ड। चलिए और भी वर्ड्स ढूंढ के निकाले मैंने, लिखता हूं एक one by one. Asked, W I S H E D, wished, R U S H E D, rushed, C R I D, cried, R E P L I E D, replied and excited. Right side पे I N G. जब भी कोई वर्ब के पीछे I N G लगता है तो वो कंटिन्यूअस वर्ब बन जाता है। जैसे कुछ आप काम कर रहे हो या कर रहे थे, वो दिखाने के लिए I N G लगाना पड़ता है। जैसे गोइंग का मतलब होता है मैं जा रहा हूं। वैसे काफी सारे वर्ड्स हैं, लेट्स राइट डाउन प्लीज। ये मेहनत करके आप लोग लिखना, मेरी मेहनत के कॉपी मत कर देना। खुद पढ़ना बुक में और खुद ढूंढ के निकालना, क्योंकि मैंने तो सिर्फ इतने ही वर्ड्स लिखे और काफी सारे वर्ड्स ईडी वाले और आईएनजी वाले स्टोरी के अंदर ऑलरेडी है। समझ गए मेरी बात? तो चलो आगे बढ़ते हैं। गोइंग के बाद होल्डिंग, उसके बाद सेलिंग, उसके बाद प्लेइंग, उसके बाद सिटिंग, उसके बाद सिंगिंग एंड उसके बाद क्रिएटिंग। सब में I N G, I N G, I N G लगा हुआ है। होप Activity 6 आप लोग सभी लोगों को क्लियर हो चुकी होगी और अपनी मेहनत से ही लिखना। मेरी मेहनत आप लोग मत कॉपी कर देना भाई, नहीं तो कोई फायदा ही नहीं है। Let's go ahead with next activity.
अगर आपको भी फ्री में मैथ्स एंड ग्रामर की वर्कशीट्स चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.
Now make 5 meaningful sentences. आपको इस वर्ड्स को यूज करके मीनिंगफुल, बच्चों कोई भी यूज करना है, यहां पर एक सेल्ड यूज कर लिया है ऑलरेडी, हमको समझाने के लिए एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, the boat sailed away into the night. So मैंने बनाया है I wished that I had my dad with me forever. मेरी इच्छा थी कि मेरे पिताजी मेरे साथ रहे, पर अब वो इस दुनिया में नहीं रहे और मुझे इसका बहुत ही दुख हो रहा है, बहुत ही मिस करता हूं मैं उनको। सो एक और सेंटेंस मैं बनाना चाहूंगा, ओ आई क्राइड से। I cried a lot when my father left this world. The date was 21st November 2020. Hospital में था मैं और मेरे पापा चले गए and I cried a lot, मैं बहुत रोया था। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ ले चलता हूं मैं आपको। We all are playing cricket now. हम सब अभी क्या कर रहे हैं, क्रिकेट को खेल रहे हैं। नेक्स्ट सेंटेंस चलो देखते हैं। Soldier is holding a heavy gun on his way. Soldier is holding, soldier ने एक बहुत ही हैवी गन अपने कंधे पे लटकाए रखी है अपने रास्ते पे चलते हुए। होप ये वाली भी एक्टिविटी क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ा जाए Activity 7 की तरफ। यार ये बच्चे क्या पहने हुए हैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। समझ में नहीं आ रहा तो पहले ऊपर पढ़ो यार क्या लिखा है, बिना पढ़े आगे चले जाओगे तो समझ में कहां से आएगा। Look at the pictures and write the names of seasons. Okay, picture को देखना और लिखना है। भाई ये तो विंटर सीजन है, लो मैंने लिख दिया। और भी कुछ करना है। What do you like to do in this seasons? यार ये तो बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, मुझे सीजन में तो काफी सारी चीजें करना पसंद है, तो मैं लिखना चाहूंगा यहाँ पर बॉक्स के अंदर। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर एक सेंटेंस लिख ही दिया है तो पढ़ लिया जाए। I enjoy wearing my favourite sweater. मैं तो अपना फेवरेट स्वेटर पहनना बहुत एंजॉय करता हूँ। मैं मिस करता हूँ कब विंटर आए, मेरा स्वेटर निकालूं, पहनूं और निकल पड़ूं ठंडियों में बाहर घूमने। भाई मैंने कुछ सेंटेंस ऐड किए हैं, देखो। I like to drink hot tea with rotli. गर्मा गर्म रोटी, घी वाली, बटर वाली, उसके साथ गर्मा गर्म चाय, आहा हा क्या मजा आता है ठंडियों में। नेक्स्ट मुझे पसंद है वो है I like to wear different jackets. मुझे ऐसे जैकेट्स पहनना बहुत ही पसंद है ठंडियों में। आगे I like to go for long drive with friends. Friends के साथ रात को एक्चुअली मैं बहुत दूर दूर तक चाय पीने के लिए, नाश्ता करने के लिए, गरम गरम खाने के लिए, या वैसे ही कभी कभार घूमने के लिए मुझे लॉन्ग ड्राइव में जाना बहुत ही पसंद है, वो भी विंटर सीजन में। आगे मैं लिख रहा हूं I like doing morning walk. मुझे सुबह में विंटर में चलना बहुत पसंद है और साथ ही साथ एक्सरसाइज करना। मैं कमाटी गार्डन जाता हूँ वडोदरा के अंदर।
स्पेशली संडे को तो जाता ही हूँ। चलो विंटर तो समझ लिया, अभी एक और सीजन है। ओ <laughs> ये सीजन तो देख के पता चलता है समर है, क्योंकि इसकी हवा निकल चुकी है ना। समर में बच्चों आपको क्या पसंद है आप खुद लिखना, मुझे जो पसंद है मैं लिख रहा हूँ। मुझे तो समर में आइस गोला खाना बहुत पसंद है। I like to eat ice gola. Second चीज जो मुझे पसंद है, I like to go for swimming. बच्चों मैं बहुत नहाता था पहले, ऐसे स्विम करता था जब मैं छोटा था। अपने गांव में, मेरे गांव में एक रिवर है, औरसंग रिवर, बहुत नहाता था मैं। आगे I like to eat mangoes. मुझे मैंगोस खाना बहुत ही पसंद है समर में, मैं बहुत ही मिस करता हूँ मैंगोस को अभी भी। आगे बढ़ना चाहूंगा मैं। I like to play outdoor games with friends at night. मैं रात में ही है ना, एक्चुअली मैं वॉलीबॉल खेलना बहुत पसंद करता हूँ। वॉलीबॉल में बहुत खेलता भी हूँ, इवन समर में मैं बैडमिंटन भी खेलता हूँ रात में, पर ज़्यादा मुझे पसंद है वॉलीबॉल। आपको जो पसंद है आप वही लिखिएगा and hope you will write. Let's go further. I like to visit hilly areas. Yes, पहाड़ों वाले जो इलाके होते हैं, I like to visit there. ठंडी ठंडी हवा, शांति, कितना मजा आता है, वो भी स्पेशली मॉर्निंग और इवनिंग में जाने में। चलिए ये भी सीजन खत्म हो चुके हैं। अब छाते वाले सीजन मतलब रेनी सीजन, मॉनसून जिसे कहते हैं, मॉनसून। मॉनसून में भी हाँ देखो मुझे क्या पसंद है सबसे पहले, हाँ रेन में नहाना, मजे लेना बहुत ही पसंद है। I like to take bath in rain. Hope आप लोग भी ये करते ही होंगे, कमेंट में लिख के मुझे बताना आप लोग नहाते हो कि नहीं। मोस्ट ऑफली सारे बच्चों को पसंद ही है, कुछ कुछ को छोड़ के। आगे नेक्स्ट चीज जो मुझे पसंद है, I like to sail paper boat. अभी आगे हमने पढ़ा, मैं पेपर बोट ऐसे बना के चलाना बहुत ही मुझे पसंद है। आप सभी को पसंद होगा, नहीं है तो प्लीज ट्राई करना, अपने पापा मम्मी को बोलना कि बोट बना के दे, आपको जरूर सिखाएंगे वो। Let's go ahead and write the another sentence. I like to eat bhajiya with tea. <laughs> जैसे मैंने पहले कहा था गरम गरम रोटी, मुझे वैसे दाल वड़ा और मेथी के भजिया चाय के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। And I like to eat that in rainy season. आगे I like to go out on cycle with umbrella. Crazy है ना ये, साइकिल पे जाना, एक हाथ में अम्ब्रेला, एक हाथ से साइकिल चलाना मुझे बहुत पसंद है। कभी कभी छाता उड़ भी जाता है और मैं भीग जाता हूँ, और उसके भी मजे होते हैं यार। आगे और मैं लिख रहा हूँ, I like to sit in gallery of my flat. मेरे फ्लैट में जो गैलरी है वहाँ जो ठंडी ठंडी हवा, पानी जब आता है ना, बहुत ही अच्छा लगता है। मैं मस्त बैठा रहता हूँ और भीगता रहता हूँ और एंजॉय करता हूँ नेचर को। होप आप लोग भी एंजॉय करोगे मेरी तरह। पर ये सारे सीजन्स लिखने के बाद हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, which season do you like the most. भाई मुझे तो सबसे ज्यादा पसंद है monsoon, because I like the rain most. I like the rain most. मुझे सबसे ज्यादा रेन पसंद है, इसलिए मुझे मॉनसून बहुत ही पसंद है। I enjoy all kinds of seasons. मैं मॉनसून में सारे सीजन एंजॉय करता हूँ। कैसे? एक तो ठंडी हो जाती है रात को तो मजा आता है धावड़ा ओढ़ के सोने में, क्योंकि एटमॉस्फेयर ठंडा हो जाता है। दिन में कई बार धूप के साथ रेन का मजा, एक तरफ धूप एक तरफ rain. I like cool atmosphere after every rain. Rain के बाद जो खुशबू आती है, ठंडा एटमॉस्फेयर, आहा हा क्या मजा आता है रेनी सीजन में। I like the smell of soil after the rain. I like to eat hot things while it's raining. I like playing with friends in rain.
मुझे रेन में साइकिलिंग करना, खेलना, पानी के छींटे उड़ाना, एक दूसरे के ऊपर पानी उड़ाना बहुत ही पसंद है। गर्मा गर्म चाय पीना, नाश्ता करना, अरे वाह। होप आपको भी मजा आया होगा इस एक्टिविटी को करके और क्वेश्चन आंसर को लिखकर। आगे बढ़ना चाहूंगा Activity 8 की तरफ। क्या है, पढ़ना बहुत ही जरूरी है। In the story we saw that the boat makes a whir whir sound. तो आपको कुछ और साउंड्स के नेम लिखने हैं और वो किसके हैं वो भी लिखने हैं। यहाँ पर लिखा है टिकटॉक, चाइना वाली ऐप नहीं है टिकटॉक, ये साउंड ऑफ क्लॉक है। सुनो ये ding dong sound of a bell. सुनो नेक्स्ट वन, पीटर पैटर आवाज आ रही है ना, रेन की आवाज। सुनो नेक्स्ट वाली सुनो, bang bang sound of a gun, जिसे बैंग बैंग कहते हैं। गाड़ी की आवाज, बाइक की आवाज, vroom vroom sound of a bike. ऐसे आप भी जो भी जानते हैं आप लिख सकते हैं। You can find out more and you can write more. Let's go further towards activity 9. क्या है ये activity 9? So here we have the story. Read the story again and arrange the sentences in proper order. ओ हो हो, ये जो sentences है बच्चों ये स्टोरी में से लिए गए हैं, आपको सिर्फ सही नंबर देना है, पर वो कब पता चलेगा, वापस एक बार तो पढ़ना पड़ेगा ना स्टोरी को। चलिए तो स्टोरी को एक एक पॉइंट्स पढ़ते हैं। पहला पॉइंट है, Drew came there and said let's sail it in the bathtub. ये तो लास्ट में कहा था, है ना। Suddenly Jia's boat broke into pieces and she started crying. ये लास्ट में, लास्ट सेंटेंस ही है, मतलब लास्ट लास्ट में खत्म होने पर आता है। Jia was happy because her boat went past quickly and left all the boats behind. ये भी बाद में ही आता है। Dhruv stopped going to Jia's home. हम्म, ये थोड़ा आगे आता है स्टोरी में। The rain stopped and all the children went to the stream and put their boats in it. आगे लिखा है Jia was happy because her father gave her a little toy boat as a birthday gift. यार ये समझ में आ रही है, सबसे स्टार्टिंग वाला है तो लिखो वन। वन मैंने लिख दिया बच्चों। सेकेंड वाला ढूंढना है। They became friends again, नहीं ये तो लास्ट में आता है। सो ध्रुव वाज हर्ट, ये मिडल में आता है। Jia was happy with her toy boat but after few days she began to get bored, ये भी मिडल में आता है, स्टार्टिंग का नहीं है। One day it was raining and Jia was at home, ये भी स्टार्टिंग में आता है लगभग। Dhruv wanted to sail the boat but Jia did not allow him, but Jia did not care. And last में आएगा Jia also went to the streams and put her boat in it. Jia showed her boat to her friend Dhruv. अच्छा ये आएगा नंबर 2 पे, लिख दीजिए 1 एंड 2। सो मेरे हिसाब से जो 3 वाला है वो है, हाँ नीचे वाला, उसके नीचे। उसके बाद ही ध्रुव ने कहा था ना कि मुझे भी बोट चलानी है, मुझे दोगी। फोर्थ नंबर पे यहां पर तो शायद पेज पे नहीं है, शायद ये पेज पर हो। फोर्थ नंबर का सेंटेंस ये आएगा, ध्रुव को ना बोला तो ध्रुव बेचारा हर्ट हो गया, भाग गया वहां से। उसके बाद फिफ्थ नंबर का कौन सा आएगा? जब ध्रुव हर्ट हो गया उसके बाद तो उसने जिया के घर जाना बंद कर दिया ना, तो ये रहा नंबर फाइव। इसके बाद नंबर सिक्स पे आएगा, ध्रुव नहीं आया, फिर क्या हुआ? जिया को कोई परवाह नहीं थी, बिल्कुल उसके बाद का सेंटेंस है जिया डिड नॉट केयर। उसके बाद नंबर सेवन पे आएगा जिया वॉज ओके। जिया उसके जाने के बहुत खुश थी अपने टॉय के साथ, बोट वाले बोट वाले टॉय के साथ। ओके, एट नंबर पे क्या लगता है यार, ये आएगा वन डे, बिल्कुल उसके बाद, क्योंकि उसके बाद ही रेन होता है और जिया अकेली थी घर पे, बोर हो रही थी। उसके बाद नंबर नाइन पे क्या आएगा बच्चों, जरा सोचो। हाँ, रेन उसके बाद एक बिल्कुल स्टॉप हो गया और सारे बच्चे घर के बाहर निकल गए। उसके बाद टेंथ नंबर पे आएगा, जिया को भी जाना था। Jiya also went to stream, Jiya भी गई सब बच्चों के साथ। इसके बाद नंबर इलेवन पे आएगा बच्चों ये वाला, जिया बहुत खुश हो गई क्योंकि उसकी बोट ने सबको पीछे छोड़ दिया था। सडनली उसकी बोट ब्रोक हो गई ये उसके बाद, और उसके बाद वो रो रही थी और ध्रुव आ गया और बोला कि चल ये मेरी बोट ले ले और टेंशन ना ले। और फिर से लास्ट में ये है सेंटेंस नंबर फोर्टीन, दोनों वापस अगेन फ्रेंड्स बन गए थे। सो यहां पर ये भी एक्सरसाइज खत्म हो रही है number nine, and let's go activity number ten. Read and enjoy, read करो एंड एंजॉय करो। Rain rain rain, it's raining today, I hear the rain pitter patter on the roof, I love to play in rain and that with my boat, I love the rain. Rain के बारे में छोटी सी पोयम कहो या कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं और हमें भी कुछ करना चाहिए। ओह, ये है क्लाउड भैया, और क्लाउड भैया है यहाँ पर एक जिंगल बनाई है। जिंगल दो तीन लाइंस की एक राइमिंग सेंटेंस होती है जिसको गाया जाता है, जैसे if I were the rain I would make puddles dropping from the high sky. ये एक जिंगल है, तो हमें एक जिंगल बनानी है अम्ब्रेला के ऊपर। If I were an umbrella I would sing and dance with little children in the rain. मैंने जिंगल बना दिया। एक्चुअली मैं इसको गाना है और गाने में मैं एक्सपर्ट हूं नहीं। आगे बढ़ते हैं। रेनबो, अगर मैं रेनबो होता तो I would touch the earth and make everything very very colourful. अगर मैं रेनबो होता तो मैं जमीन को टच करता और सारी चीजों को कलरफुल बना देता। ऐसा ही कुछ बोलना चाहता है रेनबो। इसी के साथ चैप्टर भी खत्म हो गया, एक्सरसाइज भी खत्म हो गई। होप आपको मजा आया होगा। आया है तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन दबा दीजिए और बच्चों को अपने अपने क्लास में दूसरे बच्चों को शेयर करो भाई, बताओ कि ये वीडियो देखो, सीखो, पढ़ो और आगे बढ़ो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good day, bye bye.